Hello everyone, welcome to my channel and आज हम डिस्कस करेंगे 3 मई को कौन से शेयर्स है जो ऊपर की तरफ जा सकते हैं, क्योंकि मार्केट वॉलेटाइल रहेगी तो कुछ ऐसे शेयर्स हैं जो ऊपर की तरफ जा सकते हैं और उनमें पॉजिटिव मोमेंटम दिखाई देगा। रिलायंस के रिजल्ट अच्छे हैं तो 2060 का टारगेट है, स्टॉप लॉस 2000 का, 2010 बाइंग लेवल रहेगा। आप 2010 से पहले नहीं खरीदेगा, एक बार मार्केट स्टार्ट होने का वेट ज़रूर करिएगा। और जितना भी हो सके, मैं तो कहूँगी जितना भी लॉन्ग टर्म के लिए, 2-3 महीने के लिए आप रख सकते हैं इसको, तो बाय ऑन डिप्स। इस शेयर रिजल्ट्स काफ़ी अच्छे हैं बट वॉलेटाइल मार्केट में नीचे जा सकता है, तो लॉन्ग टर्म के लिए भी बेनिफिशियल होगा। हमारा नेक्स्ट शेयर रहेगा ग्लेन फार्मा। 600 का टारगेट, स्टॉप लॉस 580 एंड इसका बाइंग लेवल रहेगा 585। ये शेयर ऊपर जाएगा, मार्केट क्रैश होगी तो उसमें बल्कि ज़्यादा चांसेस है ऊपर जाने का, तो इस केस में ऐसे शेयर में इन्वेस्ट कर सकते हैं, श्योर भी है ऊपर जाएगा ये। और next share is MArico. Buying level होगा इसका 415, टारगेट 450 और स्टॉप लॉस बना कर रखिएगा 390 रुपीज़ का। स्टॉप लॉस ज़रूर बना कर रखिएगा मंडी की मार्केट के लिए, क्योंकि 4 लाख से ऊपर हो चुके हैं कोविड के केसेस। चार, अ, दस पर भी खरीद सकते हैं आप इसको, क्योंकि आप समझ सकते हैं अगर केसेस और बढ़े तो कुछ नहीं कह सकते हैं, मार्केट क्रैश हो सकती है, तो मार्केट में 945 तक का वेट ज़रूर कीजिएगा। अगले शेयर पे बढ़ते हैं हम। Next is our Sun TV. Target 570, stop loss 545 and buying level होगा इसका 550। सन टीवी के ऊपर जाने के बहुत चांसेस है क्योंकि इसके रिजल्ट्स काफ़ी अच्छे आने वाले हैं। लॉन्ग टर्म के लिए तो अच्छा है ही और शॉर्ट टर्म के लिए भी बेनिफिशियल ही है। मैं इसको शॉर्ट टर्म के लिए सजेस्ट करूँगी, एक वीक में 600 भी टच कर सकता है ये। अगला होगा रेलिगेयर एंटरप्राइजेस। टारगेट 90, स्टॉप लॉस 84 एंड बाइंग लेवल होगा इसका 87, तो इस पर भी नज़र बनाए रखिएगा। पर वही बात है, 945 तक वेट ज़रूर करिएगा अगर आपको लगता है मार्केट क्रैश यानी नेगेटिव में खुली है तो। अगला शेयर होगा TCS। Target 3200, stop loss 3050, buying level 3070 पर आप बाय कर सकते हैं। और इसके साथ साथ HCL वो भी बेनिफिशियल है एंड ये दोनों शेयर्स लॉन्ग टर्म में बहुत बेनिफिशियल है, शॉर्ट टर्म में भी काफ़ी बेनिफिट देंगे आपको। नेक्स्ट इज़ HDFC। इसके साथ भी सेम कहानी है। टारगेट 2500, stop loss 2410, buying level 2450। Long term के लिए तो अच्छा है ही, लेकिन मार्केट क्रैश होगी तो वेट ज़रूर कीजिएगा। 10 बजे या 9:45 तक का वेट करिएगा, उसके बाद ही मार्केट में एंटर कीजिएगा। बाय ऑन डिप्स, इसमें भी लॉन्ग टर्म के लिए। नेस्ले, नेस्ले का 16500 target, stop loss 16350 and buying level 16400। Long term के लिए तो 9000 का टारगेट है, शॉर्ट टर्म के लिए भी अच्छा है ये।
Thank you for watching and please subscribe me and do like my video. Thank you so much.